हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम मई 2021 का साइंस एंड टेक का करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक है Mucormycosis, दूसरा टॉपिक है Neglected tropical disease, तीसरा है Artemis accord के बारे में देखेंगे, उसके बाद Sun halo कैसे बनता है उसके बारे में देखेंगे, Tianwen-1 के बारे में पढ़ेंगे, Biohub क्या है, 2DG क्या है और Mayflower 400 क्या है, ये सब इस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक है Mucormycosis. इसे ब्लैक फंगस भी कहते हैं। ये कोविड के बाद एक महामारी इसको घोषित कर दिया गया था, ब्लैक फंगस। यह इसको ब्लैक फंगस क्यों कहते हैं? क्योंकि ये प्रभावी ऊतक को गलाने लगता है और वो ऊतक जो है वो काला पड़ जाता है। Mucormycosis एक कवकीय संक्रमण है, फंगल इन्फेक्शन है। इसमें रिस्क किसको किसको रहता है? जिन्हें कोमॉर्बिडिटी है या कि फिर कंप्रोमाइज्ड इम्यूनिटी है। कोमॉर्बिडिटी का मतलब होता है कि जैसे उनको किसी को बीपी की प्रॉब्लम हो, ब्लड शुगर की प्रॉब्लम हो, ये लोग को, या कि किसी को ऑटो इम्यून डिसऑर्डर हो, ये कोमॉर्बिडिटी के कोमॉर्बिडिटी के ग्रुप में इन लोग आते हैं। ये कवक है क्या? कवक यूकैरियोट्स होते हैं और ये नम और थोड़े अम्लीय परिवेश में फलते फूलते हैं और ये प्रकाश में भी ये प्रकाश में भी हो सकते हैं और बिना प्रकाश के भी वृद्धि कर सकते हैं। इनका मुख्य कार्य है पर्यावरण में अपघटन के लिए जिम्मेदार होना। कवक के और कौन-कौन से उदाहरण हैं? यीस्ट, फफूंद, मशरूम व ट्रफल, ये सभी सामान्य कवक के उदाहरण हैं। कुछ कवक एक कोशिकीय हो सकते हैं जैसे यीस्ट, अन्य बहुकोशिकीय कवक होते हैं। ये Mucormycosis संक्रामक नहीं है। Mucormycosis संक्रामक नहीं है। यह लोगों और जंतुओं के बीच प्रसारित नहीं होते हैं, इसलिए संक्रमित व्यक्ति से इसके संक्रमण की संभावना कम है। उपचार के लिए एंटीफंगल प्रतिकवकीय दवा उपयोग करते हैं, जैसे एम्फोटेरिसिन बी और पासाकोनाजोल, ये प्रतिकवकीय दवाएं हैं दोनों। इनको हम Mucormycosis के Mucormycosis के इलाज के लिए यूज करते हैं। अन्य कवकीय संक्रमण, अन्य और कौन-कौन से कवकीय, जैसे एक तो हम Mucormycosis ब्लैक फंगस पढ़े, अब एक होता है पीला कवक, येलो फंगस। ये क्या है? यह फफूंद, नॉर्मल फफूंद के कारण ही होता है। यह संक्रमित स्थानों में पीला मवाद बनाने लगता है, इसीलिए इसे पीला कवक कहते हैं।
एक होता है वाइट फंगस, श्वेत कवक। यह कैंडिडा नामक कवक के कारण होता है। यह प्राइवेट पार्ट को प्रभावित करता है, जो श्वेत तरल स्रावित होने लगता है, इसलिए इसे श्वेत कवक कहते हैं। और एक, एक बीमारी होती है स्परगिलोसिस। यह स्परगिलस कवक के कारण होता है। यह यूजुअली रेस्पिरेटरी सिस्टम को इफेक्ट करता है, जैसे फेफड़ों में आपको हो सकता है इसके इन्फेक्शन के बाद सांस लेने वगैरह में प्रॉब्लम हो। दूसरा टॉपिक है Neglected tropical disease, उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग। ये उष्णकटिबंध क्या है? ये 23 डिग्री नॉर्थ से 23 डिग्री साउथ तक का क्षेत्र ये उष्णकटिबंध जोन के अंतर्गत आता है। इधर जो बीमारियां ज़्यादा होती हैं और उनको वो निगलेक्टेड में हैं, उनका प्रॉपर इलाज नहीं हो पाता है, उन्हें हम उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग कहते हैं। यह 30 जनवरी को विश्व Neglected tropical disease घोषित किया गया है, पिछली 30 जनवरी को। ये महात्मा गांधी का शहीदी दिवस भी है और भारत में कुष्ठ रोग दिवस भी है, यानी कि महात्मा गांधी के शहीदी दिवस को एक तरीके से रोग दिवस में बदल दिया गया है। ये उपेक्षित उष्णकटिबंधीय एक संचारी रोग है, ये ध्यान रखने वाला पॉइंट है। यह एक संचारी रोग है और इसका मुख्य कारण क्या है? निर्धनता से उपजी हुई अस्वच्छता और पशुओं के संपर्क में रहने से। क्योंकि ये माना जाता है कि उष्णकटिबंध में रहने वाले अधिकतर लोग निर्धन हैं, इसलिए वो स्वच्छता का प्रॉपर ध्यान नहीं रख पाते हैं। भारत, भारत ने कुछ, भारत ने कुछ उष्णकटिबंधीय बीमारियों का उन्मूलन कर दिया है। उसमें से है एक ट्रेकोमा, याज जैसी बैक्टीरिया जनित बीमारियों का उन्मूलन कर लिया गया है भारत के द्वारा। अब ये उष्णकटिबंधीय जो बीमारियां हैं उनमें से कुछ हैं जो बैक्टीरिया के कारण होती हैं, कुछ वायरसेस के कारण और कुछ प्रोटोजोआ के कारण। बैक्टीरिया के कारण होने वाली ट्रैकोमा ये आँख को इफेक्ट करती है, याज ये स्किन और बोन्स को इफेक्ट करती है, लेप्रोसी ये तो आप जानते हैं कुष्ठ रोग, और बुरुली अल्सर ये स्किन को इफेक्ट करती हैं। इससे स्किन में रेड चकत्ते टाइप के निकलने लगते हैं। और वायरस से होने वाले में रेबीज, डेंगू, चिकनगुनिया। प्रोटोजोआ से होने वाले में लेशमैनोसिस, चागास डिसीज, ये सभी Neglected tropical disease में आती हैं। इसका प्रभाव क्या है? इससे एक तो निर्धनता के कारण अस्वच्छ अस्वच्छ के निर्धनता के कारण पनपी अस्वच्छता में ये बीमारी होती है। जब बीमार हो जाते हैं तो उन पे निर्धनता और ज़्यादा बढ़ने लगती है और बच्चों के स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है। उनका उनमें कुपोषण की स्थिति होने लगती है, चलने फिरने व श्रवण में बाधा उत्पन्न होती है, जिससे उनमें शिक्षा भी प्रभावित होती है। महिलाओं के स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है इसका? त्वचा संबंधित समस्याओं के कारण अपवर्जन एवं सामाजिक लांछन को बढ़ावा देती है। इसमें क्या, इन बीमारियों में अधिकतर क्या होता है, स्किन खराब हो जाती है, जैसे लेप्रोसी हो गया, लेप्रोसी हो गया, बुरुली अल्सर हो गया, याज हो गया, इनमें स्किन पे इफेक्ट आता है, जिस कारण से सामाजिक लांछना को बढ़ावा मिलता है। थर्ड टॉपिक है Artemis accord. ये क्या है? यह मानव को अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए भेजने, भेजना है इस समझौते के द्वारा। ये किसके द्वारा किया गया है? ये नासा की एक पहल है जो कि अंतरिक्ष अन्वेषण से रिलेटेड है। 2024 में इसका उद्देश्य है कि 2024 में चंद्रमा की सतह पर पहले किसी महिला को, उसके बाद पुरुष को भेजा जाए। अब ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि अभी न्यूजीलैंड इलेवेंथ कंट्री बन गया है जिसने आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और वो महत्वपूर्ण देश जिन्होंने हस्ताक्षर नहीं किया है उनमें है भारत, रूस, चीन, फ्रांस और जर्मनी। और जिन्होंने हस्ताक्षर किया है वे हैं न्यूजीलैंड, अभी ग्यारहवां जिसने लेटेस्ट किया, Australia, Japan, South Korea, UAE, Ukraine. Ukraine तो याद रखना इस समय पर बहुत महत्वपूर्ण है, Italy, Luxembourg, Britain, United State of America और कनाडा। इन देशों ने आर्टेमिस समझौते पर हस्ताक्षर कर रखा है। नेक्स्ट टॉपिक है Sun halo, सूर्य प्रभा मंडल। ये आप देख रहे हैं इसमें ये है सन और ये एक सर्किल बनता है, इसे ही सूर्य प्रभा मंडल कहते हैं। कर्नाटक में यह परिघटना हुई थी, इसे 22 डिग्री प्रभा मंडल भी कहते हैं। इस दौरान प्रकाश अपनी मूल दिशा से 22 डिग्री तक अपवर्तित हो जाता है। वायुमंडल में निलंबित आइस क्रिस्टल्स द्वारा सूर्य के प्रकाश के अपवर्तन के कारण यह परिघटना उत्पन्न होती है। और यह वृत्ताकार प्रभामंडल ये विशेष रूप से पच्छाभ मेघों द्वारा निर्मित होते हैं, जो कि वर्षा के सूचक होते हैं। ये तो रही नॉर्मल बात। अब आइए देखते हैं कि ये ये सर्कल क्यों बनता है, आखिर सर्किल में ही क्यों ये प्रभामंडल बनता है।
क्या होता है कि जब ये किसी भी तरीके से अगर वाटर ड्रॉपलेट्स पाँच से सात किलोमीटर हाइट तक पहुँच जाते हैं, किसी भी कारण से मान लीजिए पहुँच जाते हैं, उनका जो भी उसमें वेट है उस कारण से वो हल्के वेट के कारण ऊपर पहुँच जाते हैं। अब ऊपर जाने के बाद टेम्परेचर टेम्परेचर घटता है ऊपर जाने से, तो ये जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं ये आइस क्रिस्टल्स में, हेक्सागोनल आइस क्रिस्टल्स में बदल जाते हैं, जिसके कारण ये प्रिज्म जैसे व्यवहार करने लगते हैं, प्रिज्म जैसे। अब एक एग्जांपल लीजिए, क्या होता है कि इसमें ये एक प्रिज्म है हेक्सागोनल, यहाँ से सन सन रेज आ रही है, एक ये ऐसे आई, ये अब ये अपवर्तित हो जाती है, ये किरण अपवर्तित हो जाती है। अब इसमें जो रेड होगा ये प्रिज्म में ऐसे अपवर्तित होता है, ये कोई भी किरण आई ये सात रंगों में विभक्त हो जाती है ऐसे ऐसे, तो बैगनी कलर सबसे ज़्यादा अपवर्तित होगा और रेड कलर सबसे कम अपवर्तित होगा, यही इसमें भी रहेगा। तो जो बैगनी कलर सबसे ज़्यादा अपवर्तित होगा, अब यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं, यहाँ पे अगर आप देख रहे हैं यहाँ से, मतलब जो ऑब्जर्वर है उसकी पोजीशन ये है, तो इधर से ये एक आभासी प्रतिबिंब बनाता है, तो ये ऐसे एक सर्किल बनता है, तो रेड कलर अंदर रहेगा और जो बैगनी कलर आता है वो बाहर की तरफ रहेगा, जिस कारण से ये एक सर्कल जैसी आकृति बनती है और ये प्रभामंडल निर्मित होता है। इससे इम्पोर्टेंट बात इसका यह है कि प्रभामंडल वर्षा के सूचक होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है चीन के मंगलयान की लैंडिंग सफल रही है। पहला यूएसए था, दूसरा चाइना, जो कि मंगल में ग्रह में कोई यान या कि रोवर अपना सफलतापूर्वक उतार दिया है। ये जेजेरो क्रेटर के पास उतरा है। Tianwen-1 नाम है मंगलयान के, चीन के मंगलयान का नाम है Tianwen-1. नेक्स्ट एक छोटा सा टॉपिक है Biohub. Biohub क्या है? ये डब्ल्यू एच ओ प्लस स्विट्जरलैंड का एक समझौता है, ये अन्य देश भी कर सकते हैं। इसका उद्देश्य क्या है कि जो जो भागीदार देश हैं उनके प्रयोगशालाओं और भागीदार देशों के मध्य रोगजनकों को तीव्रता से साझा करने के लिए एक समझौता किया गया है। इसमें जैसे अभी कोविड कोविड बीमारी कोविड नाइन्टीन चल रहा है, इसके बाद कोई अन्य अन्य पेंडेमिक भी अपेक्षित हैं कि वो भी आ सकते हैं। इस कारण से इसको बनाया गया है ताकि अगर जो भी रोगजनक हों, जो भी वायरसेस वगैरह हों, उनके बारे में इंफॉर्मेशन तेज़ी से डब्ल्यू एच ओ और सदस्य देशों के मध्य साझा हो सके।
एक डीआरडीओ ने एक दवाई निर्मित की है two D G, two deoxy D glucose, two deoxy D glucose, ये डीआरडीओ द्वारा निर्मित की गई है। ये एंटी कोविड ओरल ड्रग है, इसको याद रखिएगा। कहीं वो बोल देंगे कि डेंगू, ऑप्शन दे देंगे आपको कि डेंगू की दवाई है, चिकनगुनिया की दवाई है, नहीं, ये एंटी कोविड ओरल ड्रग है। और इसको ये भी दे सकते हैं कि ये एंटी कोविड इंजेक्शन ड्रग है, इंजेक्शन नहीं, ये ओरल ड्रग है। और मे, Mayflower 400, ये क्या है? ये फर्स्ट एआई संचालित युद्धपोत है। Mayflower 400 एआई संचालित एक युद्धपोत है। इसके बारे में भी आपको दे सकते हैं, ये कोई खोजा गया नया, खोजा गया नया फ्लावर है, या कि इसको दे सकते हैं कि कोई चंद्रयान मिशन है किसी का, लेकिन ये क्या है, एआई संचालित एक पोत है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा संचालित। Thank you, keep learning.